हेलो एवरीवन, इस वीडियो के माध्यम से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखेंगे। तो सबसे पहले अगर मैं आपको बता दूँ तो ये एक Random Problem है मैथमेटिक्स की, जो कि हमें भेजा है कृष्ण खोजा ने। तो आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम इस क्वेश्चन को पढ़ें तो क्वेश्चन कह रहा है solve the following equation for x and y. Last video भी हमने एक x और y के इक्वेशन को सॉल्व करने का बनाया था, ये उसका सेकेंड पार्ट है। तो इसमें हम बी ऑप्शन ले रहे हैं, ए ऑप्शन हमने प्रीवियस वीडियो में बताया था। तो इसमें हम कैसे करेंगे, इसमें भी बिल्कुल सेम प्रोसेस रहने वाला है। सबसे पहले हम इसको सॉल्व करेंगे, इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में बनाएंगे और ऐसे बेस में बनाएंगे जिससे ये आसानी से कैलकुलेट हो जाए। तो अगर हम यहाँ पे अंडर रूट थर्टी टू को देखें तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं thirty two raise to the power one by two की होल पावर में चला जाएगा एक्स, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है divide by two raise to the power y plus one is equal to one, okay. अब इसको हम और ज़्यादा जब सॉल्व करेंगे तो आप देखो यहाँ पे लिखा हुआ है डिवाइड में टू, तो जो चीज़ डिवाइड में होती है ट्रांसपोजिंग रूल लगाएंगे तो उधर मल्टीप्लाई में चली जाएगी, तो इसको हम सिंपली इसके साथ मल्टीप्लाई में लिख सकते हैं, ठीक है। अब इसको अगर हम और ज़्यादा सॉल्व करें तो हमें मिलेगा thirty two raise to the power x by two. ये कौन से रूल से हुआ, तो ये हुआ है a raise to the power m whole power n is equal to a raise to the power m into n. तो यहाँ पे ये वाला रूल काम करेगा, one by two into x हो जाएगा तो ये हो जाएगा x by two, okay. Divide by, अब ये डिवाइड बाई वाला टू अगर हम उस साइड भेज दें इक्वल के ट्रांसपोजिंग रूल लगा के तो उधर मल्टीप्लाई में जाएगा और टू इंटू वन हो जाएगा, तो वन से मल्टीप्लाई होने पर ये आ जाएगा two raise to the power y plus one, okay. अब यहाँ से अगर हम थर्टी टू के फैक्टर निकालें और इसको भी टू की पावर में बनाने की कोशिश करें तो हम इसको लिख सकते हैं two raise to the power of five whole power x by two equal to two raise to the power y plus one, ठीक है। अब इसको और ज़्यादा सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा two raise to the power, same condition यहाँ पे भी ये होल पावर वाला यही रूल लगेगा, तो ये हो जाएगा five x by two equal to two raise to the power y plus one. अब यहाँ से हम देख सकते हैं कि दोनों ही साइड बेस सेम हो गया है, पावर अलग-अलग है, तो अब हम इसका कंपैरिजन करा देंगे तो ये हो जाएगा आफ्टर कंपैरिजन, ये क्या हो जाएगा, इसकी पावर जो है वो इक्वल हो जाएंगे आपस में, five x by two equal to y plus one. यहाँ से इसको और सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा five x equal to two से इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा तो हो जाएगा टू वाई प्लस वन। और ज़्यादा सॉल्व करने पर हमें मिलेगा five x equal to two y plus two, ये हमारी आ जाएगी इक्वेशन नंबर वन, ओके। इसके बाद हम इस साइड को सॉल्व करते हैं जो कि हमारा इक्वेशन नंबर टू देगा, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, सेम प्रोसेस है।
सबसे पहले यहाँ पे देखो आप, यहाँ पे लिखा हुआ है sixteen raise to the power four minus x by two. अब माइनस में एट है उस तरफ भेज देंगे ट्रांसपोजिंग रूल लगा के, तो प्लस में हो जाएगा eight, eight raise to the power of y. अब इसको हम टू की पावर में बनाने की अगर कोशिश करें तो सिक्सटीन को हम लिख सकते हैं two raise to the power of four whole power four x four minus x by two is equal to ये हो जाएगा एट को भी अगर हम टू की पावर बनाएं तो two raise to the power of three whole power हो जाएगा इसकी y। ओके, यहाँ से हम सेम प्रोसेस वही वाला रूल लगाएंगे, a raise to the power m whole power n is equal to a raise to the power m into n. यानी कभी भी कोई पावर की होल पावर अगर होती है तो फिर उसका आपस में मल्टीप्लाई हो जाता है। तो अब दोनों ही केसेस में मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये हो जाएगा two raise to the power four multiply four minus x by two is equal to ये हो जाएगा two raise to the power three y. अब अगर यहाँ से हम देखें तो दोनों तरफ बेस सेम हो गया और बेस सेम हो गया तो अब हम इसका कंपैरिजन करा सकते हैं, यानी हम ये कह देंगे ये हो जाएगा आफ्टर कंपैरिजन पावर ये आपस में इक्वल हो जाएंगी, यानी फोर फोर ब्रैकेट के अंदर हो जाएगा माइनस, ब्रैकेट के अंदर हो जाएगा four minus x by two is equal to three y. Okay, अब इसका हम ब्रैकेट ओपन करते हैं तो ये हो जाएगा sixteen minus four x by two is equal to three y. इसको और ज़्यादा सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हो जाएगा sixteen minus two x equal to three y. ये हो जाएगा टू वन जा टू, टू टू जा फोर, ये कैंसिल हो जाएगा। ओके, तो ये टू एक्स बचेगा। तो ये हमारी कुछ आ गई इक्वेशन नंबर सेकंड। ओके, अब अगर हम इक्वेशन को सिंप्लीफाई करने की कोशिश करें तो ये हो जाएगा five x minus two y equal to two, ये कि हमारी थी फर्स्ट इक्वेशन। अब यहाँ से अगर सेकंड इक्वेशन से अगर हम y की वैल्यू निकालें तो ये हो जाएगा y is equal to sixteen minus two x by three, यानी कि हमने जो इस थ्री को है दूसरे साइड ट्रांसफ़र कर दिया तो ये क्या है पूरे के साथ बाई में चला जाएगा, तो ये हमारी y की वैल्यू आ गई। अब इसी y की वैल्यू को अगर हम इक्वेशन वन में रख दें, यानी हम लिख दें by putting the value of y, y की अगर इसमें हम वैल्यू रख दें तो ये कुछ ऐसा बन जाएगा, ये हो जाएगा फाइव एक्स, और अगर इस टू वाई को हम उस तरफ ट्रांसफ़र कर दें equal to two y plus two. अब इसको अगर हम सॉल्व करें तो five x equal to two into y की वैल्यू जो हमारी आई हम रख देते हैं sixteen minus two x upon three plus two. तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा five x is equal to, इसके साथ इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा तो हो जाएगा thirty two minus four x upon three plus two. इसको और ज़्यादा सिंप्लीफाई करने पर ये हो जाएगा फाइव एक्स इक्वल टू इसका एलसीएम हो जाएगा थ्री, ये हो जाएगा thirty two minus four x plus six.
अब अगर थ्री से इधर मल्टीप्लाई कर दे तो ये हो जाएगा fifteen x equal to thirty two और सिक्स हो जाएगा thirty eight minus four x, इसको इधर ट्रांसफ़र करेंगे तो ये हो जाएगा नाइनटीन एक्स प्लस में आ जाएगा और ऐड हो जाएगा इक्वल टू थर्टी एट। यहाँ से एक्स की वैल्यू हम निकालेंगे, थर्टी एट है ये, यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो ये हो जाएगा टू, यानी कि ये आ जाएगी थर्टी एट बाई नाइनटीन और कैंसिल होके बचेगी टू। ओके, अब इस जो x की वैल्यू आई है इसको हम रख देते हैं इक्वेशन टू में, तो इससे हमें y की वैल्यू मिल जाएगी। तो x की वैल्यू रख दो तो ये हो जाएगा from equation two, equation two में अगर हम वैल्यू रख दें तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा y is equal to sixteen minus two into x की वैल्यू आई है टू अपॉन थ्री। इसको अगर हम सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हो जाएगा y इक्वल टू, ये हो जाएगा टू टू जा four, four minus sixteen, sixteen four minus होगा तो बचेगा ट्वेल्व, ट्वेल्व बाई थ्री, यानी यहाँ से हमें y की वैल्यू मिल जाएगी is equal to finally four. यानी इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि हमें मिला आंसर दस, x की वैल्यू हमें क्या मिली, x की वैल्यू हमें मिली इक्वल टू टू और y की वैल्यू हमें मिली इक्वल टू फोर। यही दोनों हमारे क्या हो जाएंगे, यही दोनों हमारे आंसर हो जाएंगे। ओके, तो देखा कितने सिंपल तरीके से हमने इसको सॉल्व कर लिया। अगर आपका भी कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट के माध्यम से भेज सकते हैं। Okay, thank you.